Good morning class, welcome to maths class. So students, इसके पहले वीडियो में हमने एडिशन सब्ट्रैक्शन, तो जिसमें से हमने एडिशन कंप्लीट कर लिया था और हमारा रिमेनिंग रह गया था सब्ट्रैक्शन। तो अभी हम सब्ट्रैक्शन देखेंगे। उससे पहले एक बार एडिशन को और रिकॉल कर लेते हैं एक बार और। यहाँ पे आप देख रहे हैं आवर्स और मिनट, ठीक है। नॉर्मल आपने ऐड किया zero plus five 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 और टू होता है सेवन, तो सेवेंटी फाइव नहीं है यहाँ पे, क्या है फिफ्टीन है। कैसे आया? यहाँ पर मिनट्स में one hour is equals to sixty minutes होते हैं, सिक्सटी मिनट्स होते हैं ना। तो हमने क्या किया था, क्या सीखा था पहले कि जो भी आ रहा है, क्या आया हमारा सेवेंटी फाइव आ रहा था, ठीक है, सेवेंटी फाइव आ रहा था। तो सेवेंटी फाइव में से हम सिक्सटी माइनस कर देंगे और जो भी आएगा वो हमारा यहाँ आ जाएगा। और सिक्सटी, चूँकि ये एक मिनट, ये कितना हो गया, वन आवर हो गया ना, sixty minute is equals to one hour, तो ये आर वाली कॉलम में चला जाएगा। फिर यहाँ पे हम इसको ऐड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर सिक्सटी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। नाउ नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, जो कि आज का टॉपिक है हमारा फर्स्ट टॉपिक सब्ट्रैक्शन।
ये क्वेश्चन है हमारे पास। तो बेटा मिनट्स को आपको मिनट्स के नीचे लिखना है और आवर्स को आवर्स के नीचे लिखना है, ओके। देन अब हम कर रहे हैं माइनस। तो 50 में से 25 को माइनस किया हमने तो क्या मिला हमें, 25।
ट्वेल्व में से सिक्स गए सिक्स, यहाँ है टू, टू में से वन गए सिक्स, तो ये तो सिंपल हमको समझ में आ गया। Hence the difference is sixteen hours twenty five minutes. Okay, now next question है हमारे पास forty six hours twenty minutes को माइनस करना है, इसमें से माइनस करना है हमें क्या, twenty one hours thirty minutes, इसको माइनस करना है, ठीक है। तो अब ज़ीरो से ज़ीरो, लेकिन टू से थ्री माइनस होगा क्या? टू में से थ्री को हम कैसे माइनस करेंगे? नहीं कर पाएंगे। तो क्या करेंगे हम, बोरो लेंगे। किससे लेंगे, कौन सा क्या दिख रहा है हमें पास में, हमें आवर्स वाला नंबर दिख रहा है, तो इस आवर्स वाले में से हम बोरो लेंगे, ठीक है। फोर्टी सिक्स में से वन हम इसको बोरो दे देंगे, कर देंगे, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, फोर्टी सिक्स के पास फोर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब जब इसको बोरो देंगे, जब ये इससे मांगेगा, तो बेटा यहाँ पे इसका सरनेम क्या है, आवर्स है, लेकिन यहाँ पे इसका सरनेम क्या है, मिनट्स। तो आवर्स को क्या करेंगे हम, मिनट में कन्वर्ट करेंगे, तभी तो आएगा वो इसकी फैमिली में, ठीक है। इसकी फैमिली अलग है लेकिन इसकी फैमिली अलग है, तो इसकी फैमिली में ऐड होने के लिए क्या करना होगा, इसका भी सरनेम तो मिनट करना पड़ेगा ना। तो रिलेशन हमें ध्यान है, one hour is equals to sixty minutes होता है, one hour is equals to sixty minutes. तो जब इससे वन मांगा है हमने, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, one hour is equals to sixty minute, तो यहाँ हो जाएगा सिक्सटी, ठीक है। अब ये टोटल कितने हो गए, एटी, तो एटी में से माइनस करना है थर्टी। चलो एक बार और देख लेते हैं इसको।
ऐसा कुछ क्वेश्चन है हमारे पास, तो ट्वेंटी में से थर्टी माइनस नहीं हो सकता है, तो हम इस केस में क्या करेंगे, हम पास में से बोरो करेंगे। तो चलो इससे बोरो किया तो यहाँ कितना हो गया, फोर्टी फाइव, ठीक है, बोरो कर लिया, इसने एक इसको दे दिया, ठीक है, तो वन दिया तो वन, वन आवर इसको दे दिया तो one hour is equals to sixty minute, जैसा कि अभी कहा था कि इसको भी तो मिनट करना पड़ेगा ना, तो इसका सरनेम भी क्या करना होगा, आवर्स से चेंज करके मिनट करना होगा। तो वन आवर में is equals to sixty minutes, तो यहाँ आ जाएंगे ये सिक्सटी मीन्स ये पूरा पूरा कितना हो गया बेटा टोटल, अगर मैं इसको लिखूं तो यहाँ हो जाएगा फोर्टी फाइव और यहाँ हो जाएगा एटी, ये हो गया ट्वेंटी वन और ये हो गया थर्टी। अब करेंगे हम इसको माइनस, अब हो सकता है माइनस, बिल्कुल हो सकता है। यहाँ आ गया ज़ीरो, यहाँ आ गया फाइव, फाइव में से वन गए तो हमारे पास फोर, और फोर में से टू को माइनस करोगे तो क्या आएगा टू, यानी कि twenty four hours fifty minutes. Got it? इस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव है फाइंड द डिफरेंस बिटवीन, तो ये क्वेश्चन आपको करना है। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं हम, ठीक है। यहाँ पे बेटा मिनट और सेकंड में दिया हुआ है। अब इसका भी कोई रिलेशन होता है, one minute is equals to sixty seconds, ये पढ़ा है हमने, ये पढ़ा है ये वाला relation, one minute is equals to sixty seconds. अब इसको मिनट और सेकंड, तो जैसे ही ये यहाँ पे आपको दिख रहा है वैसे आपको ये रिलेशन माइंड में क्लिक हो जाना चाहिए, ठीक है। तो चलो अब माइनस करते हैं, फोर में से फोर गए ज़ीरो, फोर में से फाइव माइनस हो सकता है क्या, नहीं, तो क्या करेंगे हम, बोरो करेंगे, मिनट से एक ले लेंगे हम, ठीक है। तो जब मिनट से आप एक मिनट लोगे तो one minute is equals to कितने होते हैं, sixty second, one minute is equals to sixty seconds. तो इससे ले लिया हमने, तो यहाँ हो जाएगा हमारे पास थर्टी नाइन, और यहाँ ले लिया हमने one minute is equals to sixty, तो ये सिक्सटी हो गया। अब कैसे होगा, तो कुछ ऐसा हो जाएगा, जब आपने इससे बोरो लिया तो ये अब क्या हो गया, सिक्सटी भी तो आया, तो हमने इसको इन दोनों को आपस में क्या किया, ऐड किया, ठीक है। तो हमारे पास ये नंबर मिला। अब कर दो माइनस, फोर में से फोर गए तो कितने बचेंगे, ज़ीरो, टेन में से फाइव गए फाइव, यहाँ पर फोर्टी था तो थर्टी नाइन हो गया, क्यों, क्योंकि वन मिनट उधर चला गया है, ठीक है। नाइन में से फाइव गए तो फोर, फोर मिनट और फिफ्टी सेकेंड, ठीक है। इस तरह से आपको उसको सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको ये तीनों क्वेश्चन सॉल्व करने हैं आपकी नोटबुक में, ओके। और क्वेश्चन नंबर थ्री में मैं आ, कैसे करना है, convert into days and hours. Days और आवर्स, तो वैसे ही माइंड में क्या आना चाहिए, डेज और आवर्स, इन दोनों का क्या रिलेशन है हमारे पास, twenty four, one day is equals to twenty four hours, तो यही वाला रिलेशन होगा। तो फोर्टी नाइन आवर्स को हमको किस में कन्वर्ट करना है बेटा, डेज में और आवर्स में, ठीक है। आवर्स में तो ऑलरेडी है, लेकिन डेज में कन्वर्ट करना है, तो आवर्स भी कुछ रिमेनिंग बचेगा, तो फोर्टी नाइन आवर्स। तो क्या करेंगे इस केस में, फोर्टी नाइन और ट्वेंटी फोर से डिवाइड कर रहे हैं हम, क्यों? क्योंकि one day is equals to twenty four hours, दोनों में कुछ रिलेशन होना चाहिए ना, तो डिवाइड किया हमने, तो यहाँ जो आया ये क्या हो गया, डे, और जो रिमेनिंग में आया है वो क्या हो गया, आवर हो गया, ठीक है। तो बाकी के क्वेश्चन भी आपको ऐसे ही करने हैं, इसमें से कोई सा भी दो कर लीजिएगा, सेकंड और थर्ड कर लेते हैं, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज आपकी हो गई है complete. So after that come to the next point, that is problems on addition and subtraction of times. अब इसमें भी what problems है, इसको भी देख लेते हैं हम। तो first one is example seven, a car leaves Delhi for Agra. कोई कार है वो दिल्ली से आगरा के लिए निकलती है, कितनी बजे? सुबह साढ़े छः बजे, ठीक है, six thirty A M. Means अगर इसको आवर्स में बोलेंगे तो क्या टाइम बोलेंगे हम, six hundred, zero six, six hundred thirty, ठीक है, सिक्स हंड्रेड थर्टी यही बोलेंगे ना। देखो आवर्स में, ट्वेंटी फोर आवर्स में। It takes four hours to reach Agra, और दिल्ली से आगरा पहुँचने में वो कार चार घंटे का समय लेती है। What at what time will reach Agra, तो वो कार आगरा कितनी बजे पहुँचेगी? कितना सिंपल है, सिक्स थर्टी में आप ये फोर आवर्स को ऐड कर दो ना, six thirty, seven thirty, eight thirty, nine thirty, six thirty तो वो निकल ही रही है, ठीक है, उसके बाद से चार फोर आवर्स है ना, तो सिक्स थर्टी के बाद क्या हो जाएगा, seven thirty, eight thirty, nine thirty और टेन थर्टी, टेन थर्टी पे वो पहुँच जाएगी। अब इसको करना कैसे है, देखो car leaves from Delhi at इतने, तो इतना टाइम लिखा हमने, time taken Agra four hours, तो अब इन दोनों टाइम को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, तो six hours thirty minutes and four hours zero zero minutes add किया आपने तो आ गया टेन आवर्स थर्टी मिनट्स। अब टेन आवर्स थर्टी मिनट को क्या बोलेंगे हम, ten hundred thirty, ten hundred thirty hours बोल सकते हैं ना ऐसा। अच्छा यहाँ पे टेन है तो मीन्स ए एम हो रहा है या पी एम हो रहा है, ए एम हो रहा है। अगर ट्वेल्व या थर्टीन होता, थर्टीन ट्वेल्व, तो किस में जाता वो, पी एम में जाता, ठीक है। Now next है Anil was admitted to a hospital on fifteenth May. Anil है वो हॉस्पिटल में कब एडमिट हुआ, फिफ्टींथ ऑफ मई को, ठीक है, and discharge on fifteenth of June. How long did he remain in the hospital? Fifteen days तो मई के रहा वो, और फिफ्टीन को वो फिफ्टीन जून को डिस्चार्ज हुआ, ठीक है। तो देख लेते हैं, हमको डेज फाइंड करने हैं कि कितने दिन वो हॉस्पिटल में रहा। तो Anil was admitted on fifteenth of May, fifteenth May eleven में वो एडमिट हुआ था। तो कितने दिन रहा वो, फिफ्टीन मई से फिफ्टीन जून। तो पहले मई वाले का डेज काउंट कर लेंगे, फिर जून वाले का डे काउंट कर लेंगे। तो इसमें डेज कितने हो रहे हैं, from fifteenth May to thirty first May.
फिफ्टीन से लेकर के थर्टी फ़र्स्ट मई तक टोटल हो गए सिक्सटीन डेज़, क्योंकि मई में कितने मंथ होते हैं, कितने डेज़ होते हैं, सॉरी मई में होते हैं थर्टी फ़र्स्ट। लुक here, देखो फिफ्टींथ पंद्रह यानी कि फिफ्टीन मई को वो हॉस्पिटल में आया था, ठीक है, और मई है थर्टी फ़र्स्ट डेज़ यानी कि थर्टी फ़र्स्ट का मई है। और उसके बाद कब तक रहा वो, फिफ्टीन जून को वापस वो चला गया, मतलब फोर्टीन तक तो वो हॉस्पिटल में रहा था ना। तो हम क्या करेंगे, इस मंथ के डेज़ और इस मंथ के डेज़ दोनों को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, देखो इसके सिक्सटीन डेज़ हो गए मई के, उसके बाद from first June, first June से लेकर के फोर्टीन जून, क्योंकि फिफ्टीन को तो वो चला गया था ना, डिस्चार्ज हो गया था, तो इसके कितने डेज़ हो रहे हैं, फोर्टीन डेज़। अब इन दोनों डेज़ को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। तो, तो क्या करेंगे, दोनों ही मंथ के डेज़ जो हमारे हैं उसको हमने क्या किया, काउंट ऐड कर दिया। तो अनिल टोटल थर्टी डेज़ जो है वो हॉस्पिटल में रहा। Now come to the eleven exercise eleven point six. इसमें भी बेटा सेम ऐसे ही क्वेश्चन है जो यहाँ पे एग्जाम्पल में अभी हमने समझे। इसमें से कोई एक क्वेश्चन कर लेते हैं। लास्ट वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। Mahesh travelled six hours twenty five minutes by one bus and three hours forty five minutes by another bus. इतने ड्यूरेशन में वो एक बस से ट्रेवल करता है, इतने ड्यूरेशन में एक टोटल बताना है, तो क्या करेंगे हम, ऐड कर देंगे। बस आप मिनट्स और आवर्स का ध्यान रखना कि मिनट्स में सिक्सटी से ज़्यादा नहीं हो, अगर होता है तो आपको उधर ट्रांसफ़र कर देना है, ठीक है। और माइनस में भी ध्यान रखना है कि जिसमें आप माइनस के लिए लेकर आ रहे हो तो अगर मिनट है तो उसको सिक्सटी में चेंज ही, चेंज करके ही आना होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आप सॉल्व करना, इसमें से हम चारों क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, सॉल्यूशन मैम आपको प्रोवाइड कर देंगी, ठीक है। इसमें से हमको चारों क्वेश्चन करने हैं, बहुत ईजी हैं, जैसे ये थे सेम ऐसे ही। ओके, सेकंड क्वेश्चन और देख लेते हैं इसमें एक बेटा एक बार और, क्योंकि इसमें टोटल आवर्स में दिया हुआ है, ठीक है, दिखाई दे रहा है आपको, आवर्स में दिया हुआ है, ये भी आवर्स में दिया है। तो ये क्या टाइम हो रहा है, five hundred thirty means morning का साढ़े पाँच हो रहा है, ठीक है, फाइव थर्टी ए एम हो रहा है। और ये क्या है, ट्वेंटी थ्री थर्टी यानी कि twenty three hundred thirty hours. तो ये क्या हो रहा है, ये हो रहा है इलेवन थर्टी, ठीक है, इलेवन थर्टी। तो अब इसको कैसे करेंगे, क्या पूछ रहे हैं, a train leaves Delhi at इतने बजे, इतने hours, it reaches Kolkata at इतने hours, how long does it take to reach Kolkata. इतनी बजे चलती है और इतनी बजे पहुंच जाती है, तो कितना समय लगा। क्या करेंगे हम, तेईस यानी कि twenty three hundred thirty hours, ठीक है, ये आवर्स में दिया हुआ है दोनों, तो आवर्स में क्या करेंगे हम, उसको हमने माइनस किया तो क्या आया एटीन। अब एटीन मीन्स देखो सिक्सटीन मीन्स तो क्या होता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। सिक्सटीन मीन्स फोर, यानी कि फोर पी एम हो रहा है, ठीक है। Sixteen means four P M, seventeen means five P M, ठीक है। और एटीन मीन्स क्या होगा, six P M, nineteen means क्या होगा, सेवन पी एम, ठीक है। ये ध्यान रखना है हमको। फोर से अगर ध्यान रखोगे ना, फोर फोर ज़ा क्या होता है, सिक्सटीन, तो बस ये वाला ध्यान रखो तो बाकी तो ध्यान आ ही जाएगा। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो फोर पी एम शाम को चार जो बजती है तो उसको आवर्स में हम क्या बोलेंगे, सिक्सटीन आवर्स। ओके, फाइव को क्या बोलेंगे, सेवनटीन आवर्स, सिक्स को क्या बोलेंगे, एटीन आवर्स, सेवन को नाइनटीन आवर्स। तो यहाँ पे क्या टाइम हो रहा है, एटीन हंड्रेड आवर्स। तो eighteen hundred means six P M हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, सिक्स पी एम। तो ऐसे ही बेटा बाकी के क्वेश्चंस भी करने हैं, और अगर कुछ प्रॉब्लम है तो मैम आपको बताएंगी, ठीक है, आप बता दीजिएगा। सो आप सॉल्व कीजिएगा और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care.